आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello students, so the question is A river is 2.5 meter deep and 45 meter wide is flowing at the speed of 3.6 km per hour the amount of water that runs into the sea per minute is तो देखें यहाँ पर हमसे कहा गया है कि एक river है जिसकी depth 2.5 meter है ठीक है और उसकी width जो है चोड़ाई वो 45 meter है और वो बह रही है 3.6 km per hour के rate से तो rate of flow जो है उसका rate of flow वो हमें दिया हुआ है यहाँ पर 3.6 km per hour तो देखें यहाँ पर हमें यह बताना है कि एक minute के अंदर यह river कितना पानी गेर देगी c के अंदर ठीक है यानि कि कितना पानी इसमें एक minute के अंदर बह जाएगा ठीक है और उसके लिए देखें river की कोई length fix नहीं होती river की volume जो है पानी की volume जो है river में कितना पानी है वो rate of flow पे depend करता है ठीक है और वो variable है वो time पर depend करता है क्योंकि rate भी time पर depend कर रहा है ठीक है तो हम यहां से कह सकते हैं अगर हम rate को meter per minute में convert कर लें क्योंकि बाकी dimension हमारी meter में है और हमसे एक minute में कितना पानी वो डालेगी यह पूछा है तो इसको अगर मैं meter per minute में convert कर लूँ तो देखे हैं एक kilometer के अंदर thousand meter होते हैं और एक hour के अंदर 60 minutes होते हैं तो यानि अगर मुझे से meter में convert करना है meter per minute में तो क्या हो जाएगा thousand upon 60 as kilometer पर आ रहे हैं यहां पर into 3.6 ठेक है point अटाओंगा यहां double zero यह cancel out हो जाएगा और यह six से यह कट जाएगा कितने times यह से कट जाएगा six times तो यहां पर आ जाएगा 60 meter per minute यह meter per minute में rate of flow निकल गया हमारा अब हम एक minute में कितना volume of water वो डालेगी यह निकाल सकते हैं ठीक है तो volume of water per minute क्योंकि हमारा rate of flow जो है वो per minute के लिए निकाला है हमने तो बस हमें क्या करना है उसके लिए breath और height का product और उसकी multiply कर देनी है rate of flow से ठीक है और देखें यहां पर breath हमारी कितनी है 2.5, breath है 45, height है 2.5 यह depth कह लिजे और rate of flow है 60 तो इन सब की multiply कर दीजे चलिए यह मेरे पास आजाएगा कितना है आप पर 45 into यह हो जाएगा 60 into 2.5 is 150 ठीक है और 150 की 45 में multiply करने पर क्या आएगा यह मेरे पास आजाएगा 6, 7, 5, 0 meter cube क्योंकि सारी dimension में थी और per minute के लिए तो मैं निकाली रहाँ ठीक है तो यह meter cube इतना पानी एक minute के अंदर river sea के अंदर डाल देगी ठीक है तो option शेक कर लेते हैं अब option first, second, third और fourth में से correct answer होगा option second थैंक यू